अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 5, जिसमें हमने प्रूव करना है। तो प्रूव हमें क्या दिया गया है? Prove that minus seven over twelve minus five over eighteen is equal to minus twenty one minus ten over thirty six. तो हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड को लेंगे और राइट हैंड साइड को प्रूव करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड क्या दी गई है? Minus seven over twelve minus five over eighteen. यहाँ पर हमने क्या करना है? ट्वेल्व और एटीन का क्या लेना है? एलसीएम। तो ट्वेल्व एटीन का एलसीएम हमारे पास क्या आता है? थर्टी सिक्स। तो हम यूँ करते हैं कि हम इन दोनों नंबर्स को सेम कर लेते हैं, यानी हम इनको ट्वेल्व को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं कि हमारे पास थर्टी सिक्स बने और एटीन को भी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं कि हमारे पास थर्टी सिक्स बने। तो हम यहाँ पर गोल्डन लॉ ऑफ फ्रैक्शन को यूज़ करते हुए न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में किसी ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं कि हमारे पास डिनोमिनेटर में थर्टी सिक्स बने। तो हम इस पर लगाते हैं गोल्डन रूल ऑफ फ्रैक्शन। इसको हम थ्री से न्यूमिनेटर में भी मल्टीप्लाई कर देंगे और डी न्यूमिनेटर में भी, क्योंकि थ्री से हम ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी सिक्स बनेगा। माइनस फाइव को टू से न्यूमिनेटर में भी मल्टीप्लाई कर देंगे और डी न्यूमिनेटर में भी, क्योंकि एटीन को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास नंबर क्या आता है? Thirty six. तो यहाँ पर हम लिख देंगे using by golden law of fraction. यहाँ पर माइनस सेवन मल्टीप्लाई थ्री हमारे पास क्या आ गया? माइनस ट्वेंटी वन। ट्वेल्व को मल्टीप्लाई थ्री से किया क्या आ गया? थर्टी सिक्स। माइनस फाइव को टू से किया तो हमारे पास क्या आया? टेन। फिर एटीन को टू से करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? Thirty six. नेक्स्ट स्टेप में हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को यूज़ करते हुए वन ओवर थर्टी सिक्स इसमें से कॉमन ले लेंगे। तो इसको हम यूँ लिखेंगे minus twenty one minus ten multiply one over thirty six. यहाँ लिख देंगे using by distributive law. Next step में हम डिवीजन लॉ को यूज़ करते हुए यहाँ पर लिखेंगे minus twenty one minus ten over thirty six. साथ में हम लिख देंगे यूजिंग बाय डिवीजन लॉ। तो यही हमने प्रूफ करना था। ये हमारे पास क्या आ गई? राइट हैंड साइड, जो हमने लेफ्ट हैंड साइड ले को लेकर राइट हैंड साइड को प्रूफ किया। तो आज का हमारा काम था एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फाइव करना। अगर इसमें किसी स्टेप में किसी को भी कोई कन्फ्यूजन हो तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसका question number six. Thank you, अल्लाह हाफिज़।